अलो प्रेंट्स अब्सक्राइब कीजिए Mr.Health Benefit को और इस बेल आकन को दबाईए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्रेंट्स आज का हमारा तौपिक है मोठापा प्रेंट्स आज मैं आपको बताऊँगी कि आप अपने मोठापे को कैसे कम कर सकते हैं इसके लिए आप अजवायन का यूज करेंगे जी हाँ अजवायन जो हम सब के घरों में आसाली से मिल जाती है फ्रेंट्स यह एक मसाला है जिसका यूज खाने में किया जाता है लेकिन इसका यूज मोटापे को कम करने करी कैसे किया जाता है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी अजवायन का यूज करने का मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे आपके मोटापर गटने के साथ साथ आप हैल्दी भी रह सकते हैं और आपकी जो भी बीमारिया है वो कम हो जाएंगी तो चलिए फ्रेंज जानते हैं कि अजवायन का यूज करके आप अपना मोटापर कैसे कम कर सकते हैं फ्रेंज आपको सिर्फ आदा चमश अजवायन को एक गिलास पानी में डाल कर उबालना है और इसे सुभा सुभा पीना है इसे चान कर फ्रेंज इससे आपके मोटापर की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी फ्रेंज अगर आप सुभा उठकर पानी पीना नहीं चाहते उबला हुआ पानी नहीं पीना चाहते और नहीं उबालना चाहते तो मेरे पास एक और तरीका है जिससे आपका मोटापर कम हो सकता है को नियमित रूप से पीओगे तो आपकी बॉड़ी का मेटवॉलिज्म बढ़ेगा और आपकी बॉड़ी से मोटापा बढ़ना कम हो जाएगा फ्रेंट्स आप इसे एक या डेर्ड महीने इसका यूज कीजिए आपकी मोटापी की प्रॉब्लम आपसे दूर हो जाएगी फ्र चांते हे प्रेंट्स हजवायन का पानी पीने से और क्या प्रॉफिट मिलता है हमें नमबर एक रोज सुबह इस पानी से दांतों का दर्द और मूँ की बद्बु जैसी प्रॉब्लम दूर होती है नमबर दो कब्ज की समस्या को भी ये दूर करता है नमबर तीन अजवायन का पानी पीने से सर्दी जुकाम की समस्या भी ठीक हो जाती है और हस्तम का खत्रा भी तल जाता है नमबर चार इस पानी में अगर आप एक चुटकी काला नमक मिला कर पीएंगे तो इस से आपकी खासी भी दूर हो जाएगी और पेट की कीड़े मी मर जाएंगे नमबर पाँच इसको पीने से किड्नी की पत्री और उसमें होने वाले दर्द से भी जाहत मिलती है तो अजवायन का पानी पीकर आप अपना वजन घटा सकते हैं वजन घटाने के लिए इस उपाय के साथ साथ आपको और भी अपना स्टाइल चेंज करना होगा जैसे कि तला भुना कम खाना होगा या उसे छोड़ देना है और खाने के एक गंटे बाद पानी पीना है और दिन में एकसरसाइस के लिए भी टाइम जरूर निकारना है तो चलिए फ्रेंट्स आज का हमारा टॉपिक नहीं पर खतम होता है हमारी वीडियो को देखने के बाद सब्सक्राइब और लाइक जरूर किज़ेगा फ्रेंट्स बाई फ्रेंट्स